जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey और आज के सेशन में हम United Nation peacekeeping force के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। हम सभी जानते हैं कि विश्व की शांति की स्थापना करने के लिए यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन ने 1948 में United Nation peacekeeping mission की शुरुआत की थी। 1948 में दुनिया के नक्शे पर एक नया देश इजराइल जन्म लिया था, जहां पर उसके सीमा विवाद को निपटाने के लिए और उस रीजन में पीस सिक्योरिटी को स्टैब्लिश करने के लिए United Nation peacekeeping force की स्टैब्लिशमेंट की गई। और उसके समय के बाद से आपके जितने भी कंसर्निंग नेशन थे उनके साथ निगोशिएशन करके यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग के मिशन को आगे बढ़ाया गया। यूनाइटेड नेशंस की जो दो प्रमुख प्रिंसिपल ऑर्गन्स हैं, जिनमें से एक यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल और दूसरी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, उनके द्वारा जो है soldiers और police पर्सनल को United Nation peacekeeping force के मिशन में आपका रखा जाता है, जिससे कि military as well as civilian जो पर्सनल्स हैं वो एक साथ कोलाबोरेशन करके जो है इसका हिस्सा बन सके। और International Day of United Nation Peacekeeper Day हर साल 29 May को मनाया जाता है। अभी हाल ही में जितने भी 119 कंट्रीज हैं वो सभी अपने military as well as police personnel को यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग के मिशन पर आपको भेजा करती हैं। और टोटल soldiers की बात कर लें तो 72,930 soldiers इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। वहीं पे police पर्सनल में ये संख्या 8,890 की रहती है। हम सभी जानते हैं कि जो United Nations peacekeeping forces हैं उनके तीन आपके मेन बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, जिसमें सबसे पहला कंसेंट ऑफ द पार्टी, दूसरा इम्पार्शियलिटी और तीसरा non use of force except in the self defence and self defence the mandate. यानी कि पहला तो आपका कंसेंट ऑफ द पार्टीज, जितने भी पार्टीज हैं, यानी कि मान लीजिए कोई एरिया आपका डिस्प्यूटेड है तो वहां पर सभी पार्टीज के साथ निगोशिएशन करके उस प्रोसेस को आगे बढ़ाना, और इम्पार्शियलिटी यानी कि ट्रांसपेरेंसी के साथ जो है आपका उसको आगे बढ़ना, ये इनका मेन मोटो मेन फीचर रहा करता है। फिर non use of force except in self defence, अगर बहुत ही जरूरत हो जाए तभी जो है वहां पर फोर्स का इस्तेमाल करें, बल बल्कि ज्यादा से ज्यादा टेबल टॉक करके वहां की समस्या को सुलझाया जा सके। इसके अलावा जो यूनाइटेड नेशंस के मिलिट्री पर्सनल हैं उनके काफी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज रखी गई हैं। इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज में सबसे पहली आती है protecting civilians and other United Nation personnels, second monitoring disputed borders, जैसे कि इसराइल का एग्जांपल हो गया, अभी आपका यमन और सऊदी अरबिया में 2015 में गृह युद्ध चल रहा था, अजरबैजान अजरमैनिया में चल रहा था, और अलग-अलग रीजन में, मेनली आपका सूडान में और अफ्रीका में जो आपके कॉन्फ्लिक्ट चलते हैं वहां पर जो डिस्प्यूटेड बॉर्डर्स हैं, बाउंड्रीज हैं, उनका निपटारा करना। Observing peace process in post conflict areas, providing security in the conflict zones. अब अगर हम इनकी अदर रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें तो जैसे प्रोवाइडिंग सिक्योरिटी ड्यूरिंग इलेक्शंस, अगर हमें विश्व की शांति की स्थापना करनी है तो हमें डेमोक्रेटिक प्रोसेस लेकर आगे बढ़ना होगा जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की सहमति बना करती है, इसलिए इलेक्शंस में इनका इस्तेमाल किया जाता है। Assisting in country military personnel with training and support, कोई कंट्री है उनको किसी भी तरीके की टेक्निकल या फिर ट्रेनिंग आपकी मदद चाहिए तो इस पीस कीपिंग फोर्स के द्वारा जो है इनकी मदद की जा सके। Assisting ex combatant in the implements with the peace agreements, जो एक्स सर्विसमैन रहे हैं उनके साथ भी सहयोग करके इस प्रोसेस को आगे बढ़ाया जा सके। इनको जो है आपका ब्लू हेलमेट्स कहा जाता है क्योंकि ये जो हमारे ट्रूप्स रहते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा ब्लू आउटफिट्स को वियर करते हैं और इनके जो हेलमेट्स रहते हैं उसमें यूएन का आपका लोगो रहता है और वो ब्लू कलर के आपके रहा करते हैं। जो इम्पैक्ट आपका diverse inclusive peace keeping force में है, सबसे पहला आपका ये विमेन और गर्ल्स के लिए जो है ये एक रोल मॉडल साबित हो रहे हैं। इसमें महिलाएं भी हैं और महिलाएं जो हैं अलग-अलग देशों में जाकर जो हैं ये प्रचार प्रसार करती हैं कि हाँ आप हमें रोल मॉडल की तरह देख सकते हैं और अपने अंदर जो है स्वीकार्यता लाकर अपने आप को बदलिए। दूसरा आपका improves operational and delivery of mandate through broadband skill sets, तो स्किल को सिखाना, एजुकेशन में बदलाव करना, ये भी इनका मेन अप्रोच रहता है। कम्युनिटीज कैसे एक्सपेंड हो सकें, एक दूसरे के साथ ब्रदरलीहुड की भावना रखकर वो आगे बढ़ सकें, तो ये भी इनका मेन मोटो रहता है। और इसी एक्शन के साथ United Nation peace keeping force हमेशा आगे चलती है। अगर हम भारत का contribution United Nation peace keeping force में देखें तो भारत थर्ड ऐसा कंट्री है जो सबसे ज्यादा आपकी फोर्स प्रोवाइड करता है। पहले पे आपका बांग्लादेश जिसमें टोटल 6710 आपके पर्सनल हैं, दूसरे पे नेपाल 5706, तीसरे पे आपका भारत। ये संख्या बढ़ती घटती रहती है अकॉर्डिंग टू द नीड्स। लेकिन ये जो तीनों रीजन है वो भारत के ही आपके पड़ोसी हैं और जो साउथ एशिया आता है उनके अंदर यही भावना रहती है कि अगर हम पैसे से तो नहीं लेकिन अगर हम श्रम से जो है विश्व शांति की स्थापना कर सकें तो उसके लिए हमारी अच्छी बात होगी। अदर कंट्रीज देखें, चौथे नंबर पे रवांडा, फिर Pakistan, Ethiopia, Egypt, Indonesia, Ghana और दसवें नंबर पर आपका चाइना है। तो ये सभी देश टॉप टेन कंट्रीज हैं जो कि United Nation peace keeping force में अपने ट्रूप्स जो है भेजा करती हैं। अगर हम मेजर कंट्रीब्यूशन इंडियन ट्रूप्स के देखें तो कोरियन वॉर आपको या, याद होगा 1950s में किया गया था और इस कोरिया वॉर में जो है सेटलमेंट ओवर जो प्रिजनर ऑफ वॉर कोरिया में था उसमें उस वॉर को एंड करने में, वहां पर पीस को फिर से स्टैब्लिश करने में भारत की भूमिका रही थी। और भारत आपका मिडिल ईस्ट, साइप्रस और कॉन्गो देशों में 1971 से अपने फोर्सेस को भेजता आया है। और सबसे ज्यादा जो हमारे यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग की आपकी जो ट्रुप्स होते हैं वो अफ्रीकन कंट्रीज की ही तरफ रहते हैं, क्योंकि वहां पर सबसे ज्यादा आपकी इनस्टेबिलिटी पाई जाती है। अभी तक भारत ने टोटल 2,53,000 इंडियंस को United Nation peacekeeping force में सर्विस करने के लिए भेजा हुआ है। और हमारे अभी तक 2 military advisers United Nation peacekeeping force में हुए हैं, जो कि सबसे टॉप की पोजीशन उन्होंने प्राप्त की हुई है। वर्ष 2007 में भारत पहली ऐसी कंट्री बना जिन्होंने all women contingent United Nation peacekeeping mission में भेजा है। यहाँ पर आप कार्स, गाड़ियां देख पा रहे हो, जिसको पिछले ही साल टाटा और भारत फोर्ज ने बनाकर United Nation peacekeeping force के सुडान मिशन में जो है इनको भेजा है, जिससे कि वहां पर ट्रांसपोर्ट की दिक्कत ना हो सके और जो जितने भी ट्रूप्स हैं वो एक स्थान से दूसरी जगह स्थान आसानी से आ और जा सकें। नाइनटीन, अ, 2016 में भारत के द्वारा जो है trust fund on sexual exploitation and abuse में कंट्रीब्यूशन किया गया। भारत ऐसी पहली कंट्री बना जिससे कि जो फंड है उसको भी हम सही तरीके से यूटिलाइज कर सके और किसी प्रकार का सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन ना हो पाए, इस पर भारत आपका ध्यान दे रहा है। अभी भारत में 175 इंडियन पीस कीपर्स ने अपने प्राणों की आहुति दी है, जो कि विश्व में सबसे ज्यादा हाईएस्ट नंबर है। तो सिर्फ हम नंबर्स में ही नहीं ध्यान देते, बल्कि अगर हमें ये जरूरत पड़ती है कि हमें अपने प्राणों का बलिदान देकर जो है विश्व शांति की स्थापना करनी हो, तो उसमें भी हम बिल्कुल भी पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि भारतीय सेनाओं की ऐसे ही सिखलाई होती है। India has been the largest troop contributed to the United Nation mission since the inception. 1950 से ही भारत जो है इसमें सबसे लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर आपका रहा है। ब्लू हेलमेट्स, आ, में जो ग्रेटेस्ट डेथ, डेथ टोल है उसमें भारत का डेथ टोल सबसे हाई है, क्योंकि हम फ्रंट पे रहते हैं, हम सबसे ज्यादा अपने ट्रूप्स को आपका कंट्रीब्यूट किया करते हैं। United Nation peacekeeping force का जो आपका मैंडेट है वो यही है कि वो सभी रीजन में कैसे स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी, पीस प्रोसेस को आपका इस्टेब्लिश कर सके और उसको प्रमोट करवा पाए। India chair of the 3 international commission का आपका रहा है, जो कि वियतनाम, कंबोडिया और लाओस में जितने भी आपके पीसफुल प्रोसेस हैं उनका इस्टेब्लिशमेंट 1954 के जेनेवा एकॉर्ड के तहत आपका किया करता है। तो भारत काफी बड़ा सहयोगी है इसमें, और भारत का यही उद्देश्य है कि वो इंटरनेशनल कम्युनिटी में जो आपके गैप हैं रिलेशंस में उनको कैसे फुलफिल कर सके और अपने क्षमता के अनुसार वहां पर जो है बड़े बदलाव को ला सके। The Security Council's mandate for United Nations peacekeeping operation need to be rooted in ground realities and correlated with the sources provided for the peacekeeping operation. तो चाहे आपके बेहतर हथियार देना हो या फिर यहाँ पर हमारे महिलाओं को देख पा रहे हैं, यहाँ पर जो कार्स हैं उसको भी भारत ने आपका कंट्रीब्यूट किया है। तो जहाँ पे हमारी क्षमता है, हम सक्षम हैं, सभी प्रकार से हम जो है इसमें पहल कहा किया करते हैं और यूनाइटेड नेशंस के द्वारा भारत को रिकग्निशन भी दी जाती है इसके लिए। आज की इस क्लास में आपने United Nation peace keeping forces के बारे में जाना, जिनका, अ, इंटरनेशनल पीस डे जो रहता है वो हर साल 29 May को मनाया जाता है। ये टॉपिक आपके SSB Interview के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट अपने इंटरव्यू और रिटन कोर्सेज की प्रिपरेशन SSBCrackExams के ऑनलाइन कोर्स में जुड़कर कर सकते हैं। वॉर एट टेन कोड का जरूर यूज करें, जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज में मिलता जाएगा। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।